हेलो एवरीवन, आज है 23 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Yes Bank के बारे में। देखिए, Yes Bank के नतीजे आए थे और जो एक्सपेक्टेड था कि जब बाजार खुलेगा इसमें गिरावट देखने को मिलेगी, और जब आज सेंसेक्स में अच्छी खासी रफ्तार है उसके बावजूद भी Yes Bank का शेयर तकरीबन 8% तक टूट चुका है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Yes Bank का शेयर जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहा है क्या वो प्राइस अट्रैक्टिव है कि नहीं, या फिर और फर्दर करेक्शन आपको यहां से देखने को मिल सकता है। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेंगे। तो Yes Bank का शेयर अट्ठारह रुपए दस पैसे पर पहुंच चुका है और एक महीने में अगर आप देखो तो पिछले एक महीने में Yes Bank का शेयर अभी भी तकरीबन साढ़े तीन परसेंट के ग्रोथ पर है। साढ़े सत्रह रुपए तक चला गया था, बाउंस बैक दिखाया, बाईस पर आया और अभी वापस चला गया अट्ठारह रुपए पर। इवन अगर आप एक साल की बात करो तो पिछले एक साल में Yes Bank के शेयर में अभी भी इकतीस से बत्तीस परसेंट का ग्रोथ भी है। देखो, हर बार हमने देखा कि Yes Bank के शेयर में जब भी बड़ी तेजी आई वापस करेक्शन आया, बड़ी तेजी आई बड़ा करेक्शन आया, बड़ी तेजी आई करेक्शन आया, तेजी आई अब करेक्शन आया। और ये करेक्शन तो हालांकि रिजल्ट्स के बाद देखने को मिले हैं, क्योंकि पिछले दो क्वार्टर में इनके जो रिजल्ट्स है वो एक्सपेक्टेड जितने थे उतने नहीं आए हैं। और लार्ज कैप शेयर है ये, 57,000 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखिए, अभी मार्केट जस्ट ओपन ही हुआ है, 10 मिनट हुआ है बाजार को अभी ओपन हुए, और एक करोड़ नब्बे लाख से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स बीएसई में ट्रेड हो चुके हैं और एनएसई में पंद्रह साढ़े पंद्रह करोड़ तक के शेयर्स ट्रेड हो चुके हैं। मतलब बहुत बड़ी क्वांटिटी में आज शेयर ट्रेड यहाँ पर हो रहे हैं। और रिजल्ट्स पर अगर हम नज़र करें तो देखो 51 करोड़ का ही इनको हुआ है प्रॉफिट, और ये सबसे खराब चीज़ है और यही वजह है कि आज गिरावट आई है। लेकिन अगर मैं एक और पहलू पे नज़र डालूं, जैसे कि इंटरेस्ट अर्निंग अगर मैं इनका देखूं तो 5,870 करोड़ का है, जो पिछले साल 4,890 करोड़ से बहुत अच्छा है। ये देखा जाए तो लोगों का भरोसा धीरे धीरे लौट रहा है। ये इसका प्राइम एग्जाम्पल है कि पिछले कुछ क्वार्टर्स में इनके जो इंटरेस्ट अर्निंग है वो बढ़ना शुरू हुए हैं। जो इंटरेस्ट अर्निंग इनके 5,000 करोड़ से भी कम हुआ करते थे, आज वो तकरीबन 6,000 करोड़ पर पहुंचने वाले हैं। तो ये एक अच्छा साइन है कि इनके रेवेन्यू में एक अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन प्रॉफिट में पिछले दो क्वार्टर में ग्रोथ नहीं है, क्योंकि पिछले साल दिसंबर में देखा जाए तो 265 करोड़ का इनको मुनाफा हुआ था, लेकिन इस बार सिर्फ 50 करोड़ का हो गया। इवन इससे पहले के सितंबर क्वार्टर में 150 करोड़ का था, तो उसके मुकाबले भी कम हुआ है। तो देखो, ये एक क्वार्टर का डेंट लगा ज़रूर है। और हाल फिलहाल अगर मैं दिसंबर क्वार्टर की ही बात करूं तो कई सारे इवेंट्स इनके थे, चाहे इन्होंने एक बहुत बड़ा जो पैसा जो इनका एनपीए ट्रांसफ़र हुआ था तो उसको लेकर अगर हम बात करें तो वो भी यहाँ पर देखने को मिला था।
देखो, पहली चीज़ तो ये कि अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न देखूं तो लेटेस्ट अकॉर्डिंग प्रमोटर तो कोई ऐसा है ही नहीं, हालांकि एफ आई की ये पैटर्न थोड़ी सी गलत है, उसके बारे में आगे हम बात करेंगे। यहाँ पर एस बी आई अब इनके कर्ता धर्ता बन चुके हैं, एस बी आई ही है जो भी है वो। Yes Bank को बचाने में भी इन्हीं का हाथ था। एस, और Yes Bank में अगर हम देखें तो बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड तो हो ही रहे, लेकिन साथ ही साथ अगर आप इनके प्रॉफिट में देखा जाए तो 80% की गिरावट आई है। लेकिन अच्छी बात यह है कि इनके जो एन पी ए हैं उसमें भी गिरावट है, ठीक है। ये एक अच्छी बात है कि नॉन परफॉर्मिंग असेट्स है में गिरावट है, और ये एक्सपेक्टेड था क्योंकि ट्रांसफ़र हो चुका है, ठीक है, इनके नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स यहाँ पर। और कंपनी को लेकर अगर हम देखें तो डिविडेंड की सबसे पहले मैं बात करूँ तो 2019 में पे किया था, उसके बाद कोई डिविडेंड इन्होंने पे नहीं किया है, और मेरे और मेरे हिसाब से अभी कुछ सालों तक पे भी नहीं करना चाहिए इनको डिविडेंड। कंपनी में अगर आप जैसे कि देखो जो मेन चीज़ है कि रेवेन्यू इनके टूट रहे थे, अगर आप देखो तो 29,000 से 26,000 करोड़ पर आए, फिर 20 पर आए, फिर 19,000 करोड़ पर आए। लेकिन 2023 में अब ये ग्राफ आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा और 2021 और 22 के मुकाबले ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि पहले क्वार्टर में इनका तकरीबन 5,000 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू रहा है, दूसरे क्वार्टर में 5,500 करोड़ के आसपास का रहा है, तीसरे क्वार्टर में 5,800 करोड़ के आसपास का रहा है। मतलब तीनों क्वार्टर का अगर हम कंबाइन करते हैं तो तकरीबन तकरीबन 16,500 करोड़ से भी ज़्यादा का इनका रेवेन्यू रहा है। अभी एक क्वार्टर बचा है तो एक्सपेक्टेशन यही होगी कि ये तकरीबन 22,000 करोड़ का रेवेन्यू आपको 2023 में दिखा सकता है, जो कि 21 और 22 के मुकाबले काफ़ी अच्छा होगा। लेकिन दिक्कत आई है इनके प्रॉफिट्स में, प्रॉफिट्स में काफ़ी बड़ी दिक्कत यहाँ पर आ चुकी है और ये एक कंसर्न ज़रूर है इनका। लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ कि दिसंबर क्वार्टर भले ही ख़राब रहा हो, लेकिन आने वाले क्वार्टर्स इनके लिए अच्छे हो सकते हैं। और ऐसे में गिरावट अगर आई है जो कि देखने को मिल भी रही है, और ऐसी गिरावट में मौके भी बन सकते हैं। देखो, मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया भी था, मैंने कहा था कि हाँ मुझे अट्ठारह रुपये से बीस रुपये की रेंज में ये अच्छा लगता है खरीदारी के लिए, ये मेरी खुद की रिकमेंडेशन थी यहाँ पर। लेकिन साथ में मैंने ये भी कहा था कि थोड़ी सी क्वांटिटी ही ऐड करना, क्योंकि नतीजे इनके आने वाले हैं और नतीजे एक बार आ जाए उसके बाद ही बाकी की क्वांटिटी ऐड करना, मतलब एवरेज करने के मौके आपको तब देखने को मिलेंगे, ये मैंने कहा था। और मैं अभी मेरा जो रिकमेंडेशन है वो ये है कि अगर आपने थोड़ी सी क्वांटिटी तब खरीदी थी तो बाकी की जो क्वांटिटी है वो आपको खरीदारी करने के मौके मिलेंगे सोलह रुपये से अट्ठारह रुपये के बीच में। और साथ में वही लोग खरीदारी करें जो लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर बने रह सकते हैं, क्योंकि अभी शॉर्ट टर्म में देखो जो रिजल्ट्स आए, हो सकता है कि इस हफ्ते थोड़ा सा ये ऊपर नीचे आपको देखने को मिल जाए, लेकिन धीरे धीरे ये रिकवर करेगा।
एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसका जो है वो पंद्रह रुपए के आसपास का है। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि हाल फिलहाल में जो दो जो दो बड़े फंड हाउस ने यहाँ पर पैसा लगाया था वो साढ़े चौदह रुपये की कीमत पर लगाया था। तो मुझे नहीं, मुझे नहीं लगता कि उससे नीचे ये जाएगा, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा ये सोलह रुपये तक जा सकता है, उससे नीचे मुझे नहीं लगता कि ये जाता हुआ नज़र आएगा आपको। तो यही कहूँगा आपसे कि 16 से 18 का जो रेंज होगा वहाँ पर मौके बनेंगे। इवन मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन तब भी थी जब ये 12 से 13 रुपये की रेंज में आपको देखने को मिल रहा था, और तब मेरा जो मैंने जो लेवल जो सजेस्ट किया था वो यही था कि जब इन्होंने एफपीओ लॉन्च किया था वो 12-13 के रुपए की रेंज में था और वहाँ से इन्होंने पैसा जुटाया था, और जब भी वहाँ पर गया था इसने बाउंस बैक दिखाया था। तो अभी के लिए Yes Bank का शेयर कोई ख़राब शेयर नहीं है। हाँ, रिजल्ट ज़रूर ख़राब आए हैं, लेकिन कोई बर्बाद होने वाली भी कंपनी नहीं है, ये कोई बर्बाद होने वाला बैंक भी नहीं है। इस गिरावट के साथ जो इसका पी रेशियो है वो भी थोड़ा सा एडजस्ट होता हुआ आपको नजर आएगा। और होल्डिंग की अगर हम बात करें, शेयर होल्डिंग की बात करें, तो प्रमोटर तो जो एग्जिट कर ही चुके Rana Kapoor and family, 0.47 mutual fund के पास है, 37.94 अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, एफआईएस के पास 23.26% की होल्डिंग है, रिटेल्स और अदर्स के मिलाकर 38.33% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। ओवरऑल जो गिरावट आज देखने को मिल रही है डेफिनेटली एक मौका हो सकता है, और अगेन बर्बाद होने वाला ये बैंक नहीं है। लेकिन साथ में ये भी ऐड करना चाहूँगा कि आपका जो वेटिंग पीरियड होगा वो काफ़ी लंबा हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। अगर आप ये मान के चल रहे हो कि मैं आज खरीदारी करूँ, हफ्ते दस दिन में या फिर दो तीन महीने में मेरा पैसा बन जाए, तो अगेन दूर रहिए इससे। लेकिन अगर आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हो एज अ इन्वेस्टर्स के आने वाले डेढ़ दो साल के लिए मैं यहाँ पर बने रहने के लिए तैयार हूँ, तो ही यहाँ पर पैसा लगाइएगा, वरना मत लगाइएगा यहाँ पर। और Yes Bank डेफिनेटली 16 से 18 रुपए के बीच में एक मौका बनेगा यहाँ पर बाइंग का, और डेफिनेटली आपको आने वाले दौर में थोड़ा सा अप जाता हुआ वहाँ से नजर भी आ सकता है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज सब्सक्राइब करें, और Yes Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.